नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल budding teachers guide पर। बच्चों, आज हम नौवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक में संकलित पाठ नौ, megh aaye के प्रश्न उत्तर पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इसका पहला प्रश्न। बादलों के आने पर प्रकृति में जिन गतिशील क्रियाओं को कवि ने चित्रित किया है, उन्हें लिखिए। आपने इसमें बताना है कि जैसे ही बादल आते हैं, उसमें आने से प्रकृति में क्या क्या परिवर्तन हुए। तो आपने बताना है उत्तर में, बादलों के आने पर प्रकृति प्रसन्नता से भरकर जिस प्रकार नाच उठती है, उससे अनेक गतिशील क्रियाएं प्रकट होती हैं। जैसे हवा नाचती गाती आगे आगे चली, पेड़ झुककर गर्दन उचकाए झांकने लगे, आंधी धूल रूपी घाघरा उठाकर भाग चली, नदी बांकी चितवन उठाकर ठिठकी और उसका घूंघट सरका, बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, लता किवाड़ की ओर से अकुलाई और बोली, तालाब हर्षाया और प्रात भरकर पानी लाया, क्षितिज अटारी गहराई और बिजली कोंदी, मतलब कोंदी मतलब चमकी, बिजली चमकी। तो ये इसका उत्तर था। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। निम्नलिखित किसके प्रतीक है? जो आपको नीचे दिए हुए हैं ये किसके प्रतीक है? पहला है धूल, पेड़, नदी, लता, ताल। तो इसका उत्तर देखते हैं। पहला है धूल। धूल किसका प्रतीक है? धूल किसके साथ कंपेयर किया गया है धूल का? गांव की घाघरा उठाकर भागने वाली छोटी लड़कियों का। ठीक है, इसका प्रतीक है पेड़। पेड़ को किसके साथ कंपेयर किया गया है? गांव के जाने अनजाने आदमियों का प्रतीक है। नदी गांव की युवतियों का, लता विरहनी प्रियतमा का, ताल घर का कोई बड़ा सदस्य। आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न। लता ने बादल रूपी मेहमान को किस तरह देखा और क्यों? लता ने विरहनी, इसका उत्तर देखते हैं। लता ने विरहनी प्रियतमा, नायिका या पत्नी के रूप में बादल रूपी प्रियतमा की ओर लाज भरी आंखों से देखा, जिसमें उलाहना भरा हुआ था कि वह बहुत देर बाद आए थे। मतलब इसमें क्या क्या कहा गया है, जो लता है उसका कंपेयर इन्होंने एक प्रियतमा के साथ किया हुआ है, एक नायिका के साथ किया हुआ है या एक पत्नी। मतलब लता जो है यहाँ पे एक प्रियतमा है, नायिका है या पत्नी है, और बादल जो है वो प्रियतम के रूप में है। मतलब जैसे लता जो वो हीरोइन के रूप में है और जो बादल है वो हीरो के रूप में, जो आपको इजी लैंग्वेज समझ आ जाएगी। तो लता यहाँ पे प्रियतमा है, नायिका है, पत्नी है, और उसका उसका जो बादल जो है वो उसके प्रियतम है। ठीक है, ये थर्ड का उत्तर था।
चौथे का आंसर देखते हैं, भाव स्पष्ट कीजिए। अब इसमें आपको दो पंक्तियाँ दी गई हैं, एक क पार्ट है, एक ख पार्ट है, उसमें आपने उनका भाव बताना है। तो पहली जो पंक्ति है, क पार्ट है इसका, मैं वो मैं पढ़ रही हूँ। क्षमा करो गांठ खुल गई अब भ्रम की। तो इसका भाव आपने बताना है कि इनका भाव मतलब थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करना है आपने। तो इसमें क्या कहा, कहा गया है, इस इसको एक्सप्लेन करके आपने बताना है कि धरती मानो बादलों से कह रही थी कि क्षमा करो, अभी तक हम यही समझ रहे थे कि आकाश में उमड़ घुमड़ कर आए बादल बरसेंगे नहीं, पर अब भ्रम टूट गया है। इससे ये ध्वनि भी उत्पन्न होती है कि तुम्हारे कभी ना आने का जो भ्रम बना हुआ था वह भ्रम अब टूट गया है। मतलब यहाँ पे जो धरती है वो बादलों को कह रही है कि हम हमें क्षमा कर दीजिए, हमें माफ़ कर दीजिए। हम तो अभी तक यही समझ रहे थे कि बादल जो है वो सिर्फ आकर गरज गरज कर यहाँ चले जाएंगे लेकिन बरसेंगे नहीं। लेकिन अब हमारा ये भ्रम जो था, हमारा जो भ्रम था वो टूट गया है और अब हमें पता चल गया है कि तुम बरसने वाले हो। तो ख पार्ट का देख लेते हैं। बांकी चितवन उठा नदी ठिठकी घूंघट सरके। तो इसका भाव आपने लिखना है उत्तर में। नदी अपने प्रवाह को थोड़ा रोक कर ठिठक कर खड़ी हो गई। नदी रूपी गांव की नदी रूपी युवती ने अपने मुंह पर घूंघट सरका लिया और तिरछी नज़र से सजे संवरे बादलों की ओर देखने लगी। इसमें यह बताया गया कि नदी जो है वो थोड़ा धीरे धीरे रुक रुक कर चलने लगी, थोड़ा उसका प्रवाह जो था, बहने का जो उसका बहाव जो था वो थोड़ा रुक रुक कर चलने लगा। और जो नदी है वो उसका कंपेयर किसके साथ किया गया है, गांव की युवती के साथ। पहले बताया गया है गांव की युवती, युवती होती है कोई लड़की या औरत, तो उसके साथ उसका कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि नदी जो है थोड़ा ठिठक कर, थोड़ा रुक रुक कर चलने लगी है, उसका बहाव थोड़ा कम हो गया है। और नदी जो रूपी गांव की मतलब युवती है, जो गांव की युवती मतलब नदी जो है वो अपने घूंघट को उसने सरका लिया और वो टेढ़ी नज़र से सजे संवरे बादल की ओर देखने लगी। तो आइए बच्चों इसका पांचवा प्रश्न देखते हैं। मेघ रूपी मेहमान के आने से वातावरण में क्या परिवर्तन हुए। ये आ, वैसा ही है जैसा आपने पहला प्रश्न पढ़ा था, उसी की तरह ही है, सेम ही है। तो इसमें आपने बताना है जैसे ही मेघ रूपी मेहमान आते हैं तो उसके आने से क्या परिवर्तन होते हैं वातावरण में। तो उत्तर में आपने लिखना है, मेघ रूपी मेहमान के आने से वातावरण में तरह तरह के परिवर्तन हुए। मेघ के आने से, मेघ के आगमन पर मतलब मेघ के आने से बयार नाचने गाने लगी। बयार मतलब हवा, हवा नाचने गाने लगी अर्थात हवा चलनी आरंभ हो गई, हवा जो थी वो तेज चलने लगी। पेड़ मेघों को देखने के लिए गर्दन ऊपर उठाकर झांकने लगे। नदी भी एक पल के लिए रुककर मुख पर घूंघट डालकर तिरछी नजरों से मेघों को देखने की कोशिश करने लगी। लता तो किवाड़ की आड़ में छिपकर मेघों को देर से आने का उपलांब देने लगी। उपलांब यहाँ पे हो गया शिकायत करने लगी।
ताल खुशी से भरकर मेघों के स्वागत में अपना जल अर्पित करने को तैयार है। मतलब ताल जो है, तालाब जो है वो बड़ी प्रसन्नता से भर गया और वो अपना जल जो है मेघों के स्वागत करने के लिए अपना जल जो है वो मेघों में, मेघों को अर्पित करने के लिए, मेघों को समर्पित करने के लिए तैयार है, बैठा है। तो छठा प्रश्न देखते हैं। मेघों के लिए बन ठन के संवर के आने की बात क्यों कही गई है? तो इसका उत्तर देखते हैं। दामाद की तरह मेघ गांव में लंबे समय के बाद लौटा था। वह सज संवर कर बन ठन कर लौटा था, क्योंकि वह गांव के सभी अपनों परायों पर अपने व्यक्तित्व का प्रभाव डालना चाहता था। मतलब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जिस प्रकार से दामाद कभी गांव में आते हैं तो वो बहुत समय के बाद आते हैं, तो वो क्या आते हैं, थोड़ा बन ठन कर संवर कर आते हैं। उसी प्रकार से जो मेघ थे वो भी काफ़ी टाइम के बाद, बहुत सालों के बाद मतलब गांव में बरसने के लिए आए हैं, तो इसलिए जो है वो बहुत ही बन ठन कर संवर कर आए हैं। तो सातवां प्रश्न देखते हैं। कविता में आए मानवीकरण तथा रूपक अलंकार के उदाहरण खोज कर लिखिए। आपने इसमें मानवीकरण अलंकार का कौन कौन से उदाहरण है वो देख, वो खोजने हैं और रूपक अलंकार के। तो मानवीकरण करण अलंकार के पहले उदाहरण देख लेते हैं हम। पहला उदाहरण है इसका, megh aaye बड़े बंठन के संवर के। ये मानवीकरण अलंकार का पहला उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पे मानवीकरण वो अलंकार होता है जहाँ पे, जहाँ, जहाँ पे जैसे मेघ है, मेघ का कंपेयर इन्होंने किसके साथ किया हुआ है, मेहमान के साथ किया हुआ है। तो यहाँ पे जो है इसलिए यहाँ पे मानवीकरण अलंकार है। जहाँ पे प्रकृति, मानव का जो होता है ना, प्रकृति के साथ कंपेयर किया जाता है जब कभी, तो वहाँ पे मानवीकरण अलंकार होते हैं। दूसरा उदाहरण है इसका, आगे आगे नाचती गाती बेयार चली। तीसरा उदाहरण है, पेड़ झुक झांकने लगे गर्दन उचकाए। ठीक है, यहाँ पे भी पेड़ों का, पे, पेड़ झुक, ये इसका तीसरा उदाहरण है मानवीकरण अलंकार का। और चौथा उदाहरण है, धूल भागी घाघरा उठाए। यहाँ पे देखो पेड़ का, पेड़ जो है उसका कंपेयर, जैसे आपने पहले पढ़ा कि पेड़ का कंपेयर जो है वो गांव में रहने वाले आदमियों के साथ किया गया है। धूल का जो कंपेयर है वो किसके साथ किया गया है, गांव की जो घाघरा उठाकर भागने वाली छोटी लड़कियों के साथ किया गया है। मतलब यहाँ पे जितने भी मानव हैं उनका कंपेयर इन्होंने प्रकृति के साथ किया गया है, किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे मानवीकरण अलंकार है। नेक्स्ट उदाहरण देख लेते हैं, बांकी चितवन उठा नदी ठिठकी। यहाँ पे भी नदी, नदी जो है वो गांव की युवतियों का उदाहरण है, इसलिए ये भी मानवीकरण अलंकार है। बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, तो बूढ़ा पीपल यहाँ पे घर का कोई बड़ा सदस्य है, तो उसके साथ बूढ़े पीपल का कंपेयर किया हुआ है, इसलिए यहाँ पे भी मानवीकरण करण अलंकार है। तो यहाँ इतने से इसके मानवीकरण अलंकार आगे आगे हम देखते हैं रूपक अलंकार। रूपक अलंकार देखते हैं किस किसमें है। गाती बयार, इसमें रूपक अलंकार है। बांकी चितवन, इसमें रूपक अलंकार है। बूढ़े पीपल, इसमें रूपक अलंकार है। अकुलाई लता, इसमें भी रूपक अलंकार है। क्षितिज अटारी, इसमें भी रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार में भी कंपेयर किया जाता है, लेकिन इसमें जो इसमें रूपक अलंकार में योजक चिन्हों का भी प्रयोग किया जाता है, कभी-कभी नहीं भी किया जाता है। जैसे बियार जो क्या कर रही है, गा रही है, ठीक है। बूढ़े पीपल, पीपल कैसा है, बूढ़ा है। लता, लता ने क्या ली, अकुलाई। क्षितिज अटारी, क्षितिज जो है वो कहाँ पर आ गया है, क्षितिज जो है अटारी, क्षितिज अटारी जो है यहाँ पर भी रूपक अलंकार है, ठीक है। तो उसके बाद आपने नेक्स्ट जो है प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कविता में जिन रीति रिवाजों का मार्मिक चित्रण हुआ है उनका वर्णन कीजिए। तो आपने बताना है इसमें किन रीति रिवाजों का चित्रण हुआ है, उसका वर्णन करना है। तो उत्तर में देख लेते हैं। नगर में रहने वाला विशिष्ट अतिथि, अतिथि मतलब दामाद, जब गांव पहुंचा था उस, तो उसका सबने मिलजुल कर स्वागत किया। गांव से बाहर लगे बूढ़े बरगद, मतलब बूढ़े पीपल जो है रूपी पेड़ ने आगे बढ़कर उसका अभिनंदन किया, मतलब स्वागत किया। उसने प्रेम भरी बातचीत की। उसके पांव धोने के लिए परात में पानी लाया गया। प्रियतमा एकदम उसके सामने नहीं आई, बल्कि किवाड़ के पीछे से पीछे छिपी रही और उसने मंद स्वर में देर से आने का उलाहना दिया। ठीक है, यहाँ पे जब ये आया बादल, मतलब दामाद जब आए गांव में, तो इस प्रकार से उनका स्वागत हुआ, इसमें यही बताया गया है। ठीक है, अब देखते हैं प्रश्न जो है नाइन्थ, नौवां प्रश्न देखते हैं। कविता में कवि ने आकाश में बादल और गांव में मेहमान के आने का जो रोचक वर्णन किया है उसे लिखिए। तो उत्तर देखते हैं इसमें कि उस मतलब क्या होता है, जैसे ही बादल या जो दामाद है वो जब आता है तो उसका आने से क्या क्या होता है वो देखते हैं। मेघ रूपी शहरी पाहुन के, पाहुन मतलब मेहमान के आते ही पूरा गांव उल्लास से भर उठा, मतलब खुशी से भर उठा। शीतल बियार नाचती गाती हुई पाहुन के मतलब मेहमान के आगे आगे चलने लगी। सभी गांव वासियों ने अपने दरवाजे और खिड़कियां खोल लिए ताकि वह पाहुन के दर्शन कर सके। पेड़ उचक उचक कर मेहमान को देखने लगे। आंधी अपना घाघरा उठाए दौड़ चली। नदी अपने नयनों से मेघ की सज धज कर मेघों को सज धज कर देखकर हैरान हो गई। गांव के पुराने पीपल ने भी मानो झुककर नमस्ते की। आंगन की लता संकोच के मारे दरवाजे की ओट से सिकुड़ गई और बोली, तुमने तो बरसों बाद हमारी सुध ली, मतलब तुम्हें हमारी याद बहुत सालों के बाद आई। गांव का तालाब पाहुन के स्वागत में पानी की परात भर लाया। क्षितिज रूपी अटारी लोगों से लद गई, बिजली भी चमकने लगी। इस प्रकार पूरा गांव उल्लास से भर उठा। ठीक है, तो इसमें आपने यही बताना है कि जैसे ही आ, मतलब पूरा गांव जो था वो खुशी से भर उठा, हवा चलने लगी। ये पहले प्रश्न की तरह ही मिलता जुलता है। हवा चलने लगी उस और सारे जो गांव के लोग थे अपनी खिड़कियां दरवाजे खोलकर सभी जो है वो बादलों को देखने लगे और पेड़ भी उचक उचक कर देखने लगी, मतलब पेड़ों पेड़ भी हिलने लगे और जो आंधी थी वो भागने लगी और उसके बाद जो नदी थी वो सज धज कर मैं उसको देखने लगी, बादलों को देखने लगी। गांव के जो पुराने पीपल का पेड़ था वो उसने उसका मानो उस दामाद का या मेघ का स्वागत किया। गांव में जो लता थी वो भी वो भी अपने दरवाजे के पीछे छिप गई और उनसे संको उससे शिकायत करने लगी कि तुम बहुत ही सालों बाद यहाँ पर तुम्हें हमारी याद आई है। और गांव का जो तालाब था उसने मेहमान के स्वागत मतलब मेघ के स्वागत के लिए पानी भरकर परा पानी की परात भरकर लाई लाई और क्षितिज रूपी अटारों अटारी से लोगों लग गए, मतलब जो लोगों के बाहर थे दरवा वो थे खिड़कियां दरवाजे थे, वहाँ पे सभी लोग बादलों को देखने के लिए आगे आगे और इस प्रकार से सारा गांव जो था उल्लास से मतलब खुशी से भर उठा। तो आइए बच्चों आप इसका देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, इसका दसवां प्रश्न देखते हैं। काव्य सौंदर्य लिखिए। पाहुन ज्यों आए हो गांव में शहर के, megh aaye बड़े बंठन के संवर के। तो इसका उत्तर देख लीजिए। नगर की ओर से बादल जो है बहुत बंठन कर दामाद की तरह गांव में पधारे हैं और उनके पधारने से सब प्रसन्नता से भर उठे। कवि ने कवि ने रूपक के प्रयोग से अति सुंदर चित्रण चित्रण किया हुआ है। इसमें इस में अनुप्रास का अनु अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है और उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग भी हुआ है। तो बच्चों आपके लिए ये जो अलंकार हैं, अलंकार मान अनुप्रास अलंकार मानवी जो भी इसमें अलंकार है उसकी मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी आपके लिए। तो बच्चों मुझे आशा है कि आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसको यदि आपको ये अच्छा लगा हो तो इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जो है ज़रूर करें। तो बच्चों धन्यवाद। नमस्कार प्यारे बच्चों।